बाल गोविंदम स्कूल। आज आप लोगों को करना है मैथ की वर्क बुक का page number sixty seven. Sixty seven आपको ओपन करना है। टिक द लाइटर ऑब्जेक्ट, है ना? लाइटर मतलब हल्का। पहले हम लोगों ने किया था हैवियर, है ना? हैवियर मतलब भारी और लाइट मतलब क्या होता है? हल्का। इधर है सोप और हाउस। सोप क्या होता है? साबुन, है ना? साबुन हल्का होता है कि भारी होता है? और हाउस होता है जो हम घर होता है वो हल्का होता है या भारी होता है? हाउस होता है वो भारी, बड़ा होता है वो भारी होता है। और ये जो सोप है, साबुन है, वो क्या है? लाइट, है ना? हमने, हम लोगों को क्या ऑब्जेक्ट ढूंढना है? लाइटर, मतलब लाइट, हल्का। जैसे सोप के ऊपर हम राइट करेंगे, राइट का टिक करेंगे, हाउस के ऊपर हम क्रॉस का टिक करेंगे। इधर है पोटैटो और लेमन, इन दोनों में से लाइट हल्का कौन है? पोटैटो हल्का होता है कि लेमन हल्का होता है? लेमन हल्का होता है, है ना? आप लोगों ने कभी उठा के देखा है पोटैटो को और लेमन को? अब उठा के देखना, जो पोटैटो होता है वो भारी होता है, हैवी होता है, और लेमन होता है जो लाइट होता है। टाइगर और मंकी, टाइगर क्या होता है? हैवी होता है, भारी होता है, बड़ा होता है, और जो मंकी होता है वो लाइट, हल्का होता है, है ना? तो हम मंकी के ऊपर राइट लगाएंगे, टाइगर के ऊपर हम क्रॉस लगाएंगे। अब इधर है स्टारफिश और वेल। वेल आप लोगों ने टीवी में देख रखी होगी, व्हेल कितनी बड़ी होती है, कितनी भारी होती है, कितनी हैवी होती है, है ना? और स्टारफिश होती है वो लाइट होती है, तो हम स्टारफिश के ऊपर राइट लगाएंगे और वेल के ऊपर हम क्रॉस लगाएंगे।